मैं फाइनली मैं अनाउंस करने जा रही हूँ कि मेरा जो सरप्राइज था वो क्या था।
भाई bigg boss 17 का क्या सीन है, जा रहे हो नहीं जा रहे?
क्या स्पीड ने elvish yadav को थोड़ा सा ट्रोल कर दिया? स्पीड आए हुए हैं इंडिया एंड वो इंडिया वर्सेस पाकिस्तान का मैच भी देखने वाले हैं। elvish yadav के एक फैन का जो मीम काफी वायरल गया था, elvish भाई के आगे कोई बोल सकता है क्या वाला, वो किसी ने उनके सामने बोला तो वो नहीं समझ पाए थे अच्छे से एंड इस वजह से उन्होंने थोड़ा सा प्रोनाउंसिएट गलत कर दिया उनका नाम। उससे पहले वीडियो को लाइक एंड चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लेना, ऐसे ही अपडेट्स चैनल पर आती हैं daily.
Elvish bhai.
Indian East, like what is he saying, bro?
There is this guy whose name is Elvish. So he's saying that when Elvish Bhai speaks, no one can speak in front of him.
Oh, okay.
Talking about Elvish Yadav, तो elvish yadav and Manisha Rani का आने वाला है एक न्यू सॉन्ग जिसका शूट भी कंप्लीट हो गया है। एंड इस सॉन्ग के बारे में जब manisha rani से एक मीडिया इंटरेक्शन में पूछा गया कि आपका एंड elvish yadav का जो सॉन्ग आने वाला है उसके बारे में आप क्या बोलेंगी, तो उन्होंने बताया कि बहुत ही अच्छा सॉन्ग है and Haryanvi and Hindi mix है। एंड जब उनसे ये पूछा गया कि elvish yadav के साथ काम करने का उनका क्या एक्सपीरियंस था, तो इस पर उन्होंने बोला कि बहुत मजा आया, बहुत अमेजिंग था। elvish yadav एंड manisha rani के सॉन्ग को लेकर आप कितने एक्साइटेड हो कॉमेंट करके जरूर बताना। Love kataria को लेकर काफी ज्यादा रूमर्स ये आ रहे थे कि elvish yadav के बाद अब वो जाने वाले हैं bigg boss 17 में एंड इस पर उन्होंने अपनी साइड से क्या क्लैरिफिकेशन दिया है आप देखिए।
जो मैंने ट्विटर पे देखा था, कई लोग लिख रहे थे कि सरप्राइज एंट्री, नहीं नहीं I am not going, मैं तो अभी यहीं पे हूँ, देख रहा अपने दो चार यार दोस्त।
ये सेम इंसिडेंट हुआ Kirti Mehra के साथ भी। Kirti Mehra को लेकर पास्ट कुछ टाइम से बहुत सारे रिपोर्ट्स यही आ रहे हैं कि वो bigg boss 17 का पार्ट हो सकती हैं एंड उनकी साइड से भी थोड़े से हिंट्स ऐसे मिल रहे थे जिससे इस चीज को कनेक्ट भी किया जा रहा था। एंड फाइनली उन्होंने अपने लेटेस्ट व्लॉग में ये रिवील कर दिया है कि उनका सरप्राइज क्या है। उन्होंने इस सब के ऊपर रिएक्ट भी किया है, आप देखिए।
bigg boss नहीं है, रेस्टोरेंट नहीं है, घर नहीं है, फिर भी लोग कुछ बोल रहे हैं म्यूजिक वीडियो है, सीरियल है, सीरीज है, इसके साथ गाना आ रहा है, उसके साथ, ऐसा कुछ नहीं है गाइस। मैंने एक सैलून की फ्रेंचाइजी उठाई है which is hair palace, और जो कि है अशोक विहार में, और इसका।
टॉकिंग अबाउट बिग बॉस 17, तो कुछ रिपोर्ट्स ये क्लेम कर रही हैं कि bigg boss की हिस्ट्री में जो पहले कभी भी नहीं हुआ वो शायद इस बार हो सकता है कि कुछ कंटेस्टेंट्स को फोन दिया जाएगा। हालांकि कोई ऑफिशियल कंफर्मेशन नहीं है, ये तो 15 अक्टूबर को ही पता चलेगा। बट इस पर अगर आपका कोई ओपिनियन है तो कमेंट करके जरूर बताना। नेक्स्ट हम बात करते हैं uk07 rider के बारे में। तो उन्होंने अपने इंस्टाग्राम पर ये स्टोरी शेयर की है एंड लिखा है, शुक्रिया फॉर एवरीथिंग मेरी जनता, सारे सपने पूरे करने के लिए हाथ जोड़कर शुक्रिया आपका। एंड लोग इसे bigg boss 17 से कनेक्ट कर रहे हैं क्योंकि पास कुछ टाइम से उनके व्लॉग्स भी मिसिंग हैं। इस पर आपका कोई ओपिनियन है तो कमेंट करके जरूर बताना।